कोविड की तीसरी लहर को देखते हुए प्रदेश के समस्त नर्सरी से बारहवीं के स्कूल बंद रहेंगे। यह निर्देश सीएम ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए दिए, जिस पर प्रशासन ने अमल शुरू कर दिया है।
मध्य प्रदेश में जिस तरह से कोरोना के मरीज बढ़ते जा रहे हैं और ओमिक्रॉन पैर पसार रहा है, उसको देखते हुए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए प्रदेश भर के जिलों के कलेक्टर से चर्चा की। इस दौरान सीएम शिवराज सिंह चौहान ने मध्य प्रदेश में कक्षा एक से बारहवीं तक के स्कूल इकतीस जनवरी तक बंद करने के आदेश दे दिए हैं। यह आदेश Neemuch में भी Neemuch जिला कलेक्टर को प्राप्त हुए। वीसी के दौरान मंत्री ओम प्रकाश सखलेचा, Neemuch विधायक दिलीप सिंह परिहार, कलेक्टर मयंक अग्रवाल सहित जिले के आला अधिकारी उपस्थित थे। इस अवसर पर सीएम ने दो टूक कहा कि कोई भी कोताही बरती नहीं जाएगी। वीसी के बाद पत्रकारों से चर्चा करते हुए मंत्री ओम प्रकाश सखलेचा ने कहा कि हमारा Neemuch अभी तक बचा हुआ है, इसलिए हमें जागरूक रहने की जरूरत है। सीएम द्वारा जो निर्देश दिए गए हैं उसका पालन किया जाएगा। Neemuch में भी स्कूल इकतीस जनवरी तक बंद रहेंगे। विवाह समारोह में ढाई सौ लोगों से ज़्यादा की अनुमति नहीं होगी और शमशान व मुक्ति धामों में मात्र पचास लोगों की उपस्थिति रहेगी। साथ ही जो नियम कोरोना गाइडलाइन के लागू किए गए हैं उनका शत प्रतिशत पालन होगा।